नमस्कार, स्वागत है आपका prime tv में और मैं हूं आपके साथ प्रिया तिवारी। शुरुआत करते हैं खबरों की। Uttar Pradesh में कोरोना से संक्रमित 32 नए रोगी मिले हैं और किसी भी मरीज की मौत नहीं हुई है। संक्रमण में अब तेजी से काबू में आ रहा है और 55 जिलों में कोरोना का एक भी मरीज नहीं मिला है, जबकि 20 जिलों में इकाई में मरीज मिले हैं। 9 जिले कोरोना मुक्त हो चुके हैं। इसमें अलीगढ़, अमरोहा, बस्ती, एटा, हाथरस, कासगंज, कौशाम्बी, महोबा, मुरादाबाद और श्रावस्ती शामिल है। वहीं यूपी में अब सक्रिय केस 712 है। Uttar Pradesh में कोरोना की संभावित तीसरी लहर को देखते हुए मेडिकल कॉलेजों व अस्पतालों में इलाज के पुख्ता इंतजाम किए जा रहे हैं। मेडिकल कॉलेजों में अब तक 6572 पीकू के बेड व आइसोलेशन बेड भी तैयार किए जा चुके हैं। तो आपको बता दें कि Uttar Pradesh में अब कोरोना से संक्रमित 32 नए रोगी मिले हैं। आपको बता दें कि जो कोरोना का ग्राफ है उसमें कहीं ना कहीं गिरावट देखी जा रही है। वहीं अगर बात की जाए मेडिकल कॉलेज की तो वहां पर भी कोविड को ध्यान में रखते हुए पुख्ता इंतजाम किए गए हैं। साथ ही आपको बता दें कि 20 जिलों में इकाई में मरीज मिले हैं। वहीं 9 जिले ऐसे हैं जो पूरी तरह से कोरोना मुक्त हो चुके हैं। इसमें अलीगढ़, अमरोहा, बस्ती, एटा, हाथरस, कासगंज, कौशाम्बी, महोबा, मुरादाबाद और श्रावस्ती शामिल है। और इसी खबर पर तमाम जानकारी के लिए हमारे साथ हमारे सहयोगी शहबाज जी जुड़ चुके हैं। तो शहबाज, आपसे जानना चाहेंगे कोविड को लेकर क्या कुछ अपडेट सामने आ रहा है?
जी बिल्कुल प्रिया, बताना चाहूंगा आपको कि जिस तरीके से Uttar Pradesh के yogi adityanath सरकार ने कोरोना की दूसरी लहर में जिस तरह की अव्यवस्थाएं अचानक से पैदा हो गई थी, उसके बाद लगातार उन्होंने अधिकारियों को ये निर्देश दिए थे और देखने को ये भी मिला था कि सीएम yogi adityanath खुद कोरोना ग्रसित हो गए थे। उसके बावजूद जब वो क्वारंटीन थे तभी अधिकारियों के साथ वो लगातार वर्चुअल मीटिंग कर रहे थे, बैठक कर रहे थे और Uttar Pradesh में दूसरी लहर से कैसे उभरा जाए और दूसरी लहर से कैसे उभरा जाए और लगातार हो रही मौतों पर कैसे लगाम लगाई जाए, वो अधिकारियों को लगातार अधिकारियों के साथ बैठकर उनसे बात कर इन सारी चीजों पर विचार विमर्श कर रहे थे। और लगातार उनका Uttar Pradesh की जो T3 नीति थी, ट्रेस, ट्रीट और ट्रीटमेंट वाली, वो भी लगातार देखने को मिला कि लगातार काम करती हुई दिखाई दी थी। क्योंकि जिस तरीके से Uttar Pradesh में हालात बद से बदतर हो गए थे और क्योंकि इतना बड़ा प्रिया, ये इतना बड़ा राज्य है, देश का सबसे बड़ा राज्य हो जाता है और कहीं ना कहीं मेडिकल फैसिलिटीज जो हैं वो यूपी में आज भी चैलेंजिंग है, क्योंकि कहीं ना कहीं कुछ इलाके और कुछ जिले ऐसे हैं जहां पर उस तरीके का इलाज नहीं मिल पाता है, या यूं कह लें कि वहां पर डॉक्टर्स ही नहीं है। तो जिस तरीके से इतना बड़ा राज्य और साथ में इतना बड़ा चैलेंज और जिस तरीके से yogi adityanath सरकार ने इसका सामना किया, तो कहीं ना कहीं ये बहुत ही सराहनीय कदम रहा और बहुत अच्छा काम किया यूपी गवर्नमेंट ने। और अब जिस तरीके से केस घटते चले गए लगातार, तो कहीं ना कहीं ये yogi adityanath सरकार की काफी इसमें मेहनत जो थी वो रंग लाई। और जब देखने को ये मिला था कि जब वो क्वारंटीन से बाहर आए थे yogi adityanath, और उसके बाद वो खुद लगातार, चाहे वो डीआरडीओ का जो वो बन रहा था कोविड सेंटर, वहां पे भी औचक निरीक्षण करने के लिए पहुंचे थे। साथ ही जितने भी तमाम सेंटर्स बन रहे थे कोविड के, वहां पे वो लगातार पहुंच रहे थे और सारी चीजों का जायजा लगातार खुद ले रहे थे। और अब देखने को ये मिला था कि जब कोरोना की दूसरी लहर जब शांत पड़ी थी तो लगातार विशेषज्ञ द्वारा ये चेतावनी जारी करी जा रही थी कि जो तीसरी लहर होगी वो कहीं ना कहीं बच्चों को सबसे ज्यादा इफेक्ट करेगी। क्योंकि अभी तक प्रिया बताना चाहूंगा कि बच्चों के लिए जो वैक्सीन है उसका अभी तक सिर्फ ट्रायल ही हुआ है। अभी किसी भी तरह से भारत बायोटेक द्वारा जो ट्रायल किया जा रहा है तो वो भी अभी भी ट्रायल में ही है शायद। और उसके बाद ये भी है कि जो एम्स के डायरेक्टर हैं उनका भी यही कहना है कि जो अगस्त तक, यानी कि इस महीने में शायद ये हो जाए कि बच्चों के लिए जो वैक्सीन है, शिशु से लेकर 6 साल तक के बच्चों के लिए जो वैक्सीन है वो आ सकती है। तो अभी बच्चों की वैक्सीन नहीं है, जिसको देखते हुए हमेशा विशेषज्ञों का यही कहना है कि कोरोना की जो तीसरी लहर है वो कहीं ना कहीं बच्चों को इफेक्ट करेगी, क्योंकि अभी जो वैक्सीन है वो हम टीनेजर्स को से लेकर और बुजुर्गों तक ही लग रही है। जो बच्चे हैं वो अभी वैक्सीन से काफी दूर हैं, क्योंकि वैक्सीनेशन उनका स्टार्ट नहीं हुआ है। और कहीं ना कहीं ये तीसरी लहर में देखने को मिल सकता है कि बच्चे इससे ज्यादा इफेक्टेड हो सकते हैं। इसी को देखते हुए अगर बात करी जाए तो yogi adityanath ने कोरोना की तीसरी लहर के लिए यूपी में अलग से ही तैयारियां कर रखी हैं। सब जगह पे एनआईसीयू के जो आदेश थे वो yogi adityanath ने दे दिए थे। लगातार वेंटिलेटर्स और एनआईसीयू, क्योंकि एनआईसीयू में बच्चों को ले जाया जाएगा अगर हालत खराब होती है तो। हालांकि ऐसा कुछ सामने नहीं आई है कि हालात बच्चों की इतनी खराब हो सकती है, लेकिन हाँ, अगर मान लीजिए कि अगर बच्चों को ऑक्सीजन या एनआईसीयू की जरूरत पड़ती है तो इसके लिए यूपी की जो गवर्नमेंट है वो पहले से ही तैयार है। और लगातार yogi adityanath जो है वो कोरोना की लहर को देखते हुए वो अधिकारियों और डीएम स्तर पर ये हमेशा निर्देश देते आए हैं कि तैयारियों का पुख्ता इंतजाम कर लिया जाए। जी प्रिया।
शहबाज, जिस तरह से आपने बताया कि कोविड की तीसरी लहर आने वाली है और विशेषज्ञों ने भी इसको लेकर चेतावनी दी है कि कहीं ना कहीं ये बच्चों पर ज्यादा प्रभावित होने वाली है। ऐसे में जिस तरह से आपने बताया कि सीएम भी पूरी तरह से सख्त हैं, इसको लेकर निर्देश भी जारी किया गया है, तो किस तरह के इंतजाम किए गए हैं अस्पतालों में इसको लेकर?
जी बिल्कुल, जैसा कि मैंने आपको बताया कि जब ये कोरोना की दूसरी लहर खत्म हो रही थी तो तीसरी लहर का ये डर जो है वो सताने लगा था, क्योंकि कहीं ना कहीं आपको देखने को मिला होगा कि देश के प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने भी ये लगातार आगाह किया कि जिस तरीके की छूट दी गई है, क्योंकि जिस तरह की हम लोगों ने छूट देखी, चाहे वो पहाड़ी राज्यों में पर्यटन स्थलों पर जो लोगों की भीड़ दिखी, तो कहीं ना कहीं केस बढ़ने की जो संभावना थी और तीसरी लहर लगातार विशेषज्ञ यही कह रहे हैं कि अगस्त की आखिरी तक या सितंबर के फर्स्ट वीक में आ सकती है, क्योंकि जिस तरीके से लगातार विशेषज्ञों की जो चेतावनी थी वो कहीं ना कहीं पहली और दूसरी लहर में सटीक बैठी कि इस वक्त ये लहर आ सकती है, तो कहीं ना कहीं इसको नजरअंदाज नहीं किया जा सकता। एक दो बार नहीं, दो तीन बार चीजें सटीक बैठी, तो जिस वजह से अब चाहे वो देश के प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी कह लीजिए, चाहे Uttar Pradesh के जो मुखिया हैं, सूबे के मुखिया जो है वो yogi adityanath, वो भी लगातार जो है वो ये निर्देश दे रहे हैं कि तीसरी लहर के लिए सभी लोग अपनी कमर कस लें, जितनी भी अव्यवस्थाएं उनको दुरुस्त कर लें, क्योंकि जो अव्यवस्थित ढंग से दूसरी लहर में यूपी ने लड़ाई लड़ी, तो कहीं ना कहीं वो चीज दोबारा नहीं चाहती गवर्नमेंट, क्योंकि गवर्नमेंट की भी कहीं ना कहीं दूसरी लहर में फजीहत हुई थी और इसका असर भी पड़ा था और विपक्ष को एक मुद्दा भी मिला था सरकार को घेरने का। लेकिन अगर दोबारा, क्योंकि सर पे चुनाव है प्रिया, और Uttar Pradesh का चुनाव जीतना अहम हो जाता है बीजेपी के लिए, क्योंकि कहीं ना कहीं 2024 का भी चुनाव उससे रिलेटेड है, क्योंकि माना जाता है कि Uttar Pradesh से ही दिल्ली का रास्ता जाता है बिल्कुल। और अगर तीसरी लहर में यूपी की तरफ से कोई व्यवस्था नहीं की गई तो ये मान लीजिए कि विपक्ष जो है वो पूरी तरीके से हमलावर हो जाएगा। इसीलिए कोरोना की दूसरी लहर के बाद तीसरी लहर के लिए सरकार ने जगह जगह पे हर जगह, चाहे वो RT-PCR lab हो, उसको बढ़ाने के निर्देश दिए हैं। साथ ही ये भी निर्देश दिया है कि जितने भी बच्चों से NICU है उनको दुरुस्त कर लें, वेंटिलेटर्स अपने चेक कर लें, ऑक्सीजन की व्यवस्था है ये इसको सुनिश्चित करें। तो जितनी भी दिक्कतें आई थी उनको दूर करने के लगातार जो सीएम द्वारा जो है वो निर्देश पूरे Uttar Pradesh में दिए गए हैं। जी प्रिया।
जिस तरह से शहबाज आप बता रहे हैं कि लगातार सीएम सख्त हैं, कहीं ना कहीं टीम 9 की बैठक भी हुई और ये असर देखने को मिला कि अब जो रिपोर्ट सामने आ रही है वो इस तरह से है कि जिले में 9 ऐसे जिले हैं यूपी में जो पूरी तरह से कोरोना मुक्त हो चुके हैं।
जी बिल्कुल, क्योंकि देखिए ये कहीं ना कहीं जो लगातार टीम 9 की जो बैठक होती है, सीएम yogi adityanath जो है वो शुरुआत से ही, चाहे वो जब वो टीम 11 के साथ बैठक करते थे तब भी, और जब टीम 9 जब उसमें लोग कम हुए टीम 9 के साथ वो बैठक करने लगे तब भी वो लगातार अधिकारियों से ये देखने लगे और उन्होंने हमेशा उसी जिले पर फोकस किया जहां पर केस ज्यादा थे, और वहां के डीएम को और वहां के आला अधिकारियों को, चाहे सीडीओ हो, चाहे डीएम हो और चाहे कोई भी हो, उस उस मीटिंग में उसको मौजूद करके और उनसे लगातार यही निर्देश देते थे कि इस जिले पर T3 की जो नीति है उसको अपनाइए, ट्रेस करिए, ट्रीट करिए, ट्रीटमेंट दीजिए उनको। उनका कहना है T3 जो नीति थी कहीं ना कहीं योगी की काफी उसकी सराहना हुई और सराहना होने वाली बात भी है, क्योंकि कहीं ना कहीं जिस तरीके से पहली लहर और दूसरी लहर में कहीं ना कहीं जो चूक रह गई और उसके बाद जिस तरीके से काम करने की कोशिश करी गई यूपी गवर्नमेंट के तरफ से, तो कहीं ना कहीं वो भी समझ चुके थे कि इसको सबसे पहले कोविड को ट्रेस करना बहुत जरूरी है कि किस मरीज में क्या सिम्टम्स हैं और क्या दिक्कत है, और उस दिक्कत के हिसाब से उसको फिर ट्रीटमेंट दी जाए। क्योंकि ट्रेसिंग की सबसे बड़ी दिक्कत थी, ट्रेसिंग की सबसे बड़ी प्रॉब्लम थी जो Uttar Pradesh में नहीं हो पा रही थी, क्योंकि लोग इतनी जनसंख्या होने के बाद ये बहुत बड़ा, कहीं ना कहीं आपको फिर से बताना चाहूंगा कि Uttar Pradesh एक सबसे बड़ा राज्य है भारत में और सबसे बड़ा चैलेंज है। मेडिकल फैसिलिटीज को लेकर भी अभी भी काफी अव्यवस्थित चीजें हैं जिनको दुरुस्त करना अभी भी काफी जरूरी है, क्योंकि कहीं ना कहीं कभी ना कभी किसी भी जिले से ये खबरें सामने आई जाती हैं कि कहीं डॉक्टर्स नहीं है, तो कहीं ऑक्सीजन नहीं है, तो कहीं कुछ नहीं है। तो जिस तरीके से टीम 9 की बैठक में सीएम योगी लगातार ये निर्देश दे रहे हैं कि जिन जिलों में केस ज्यादा हो उन पर अभी भी सख्ती बनाए रखें और जहां पर ये कोविड के केस नहीं है वहां पे जो है थोड़ी सी ढील जो है वो लोगों को मुहैया कराई जा रही है। और साथ ही अभी भी वीकेंड लॉकडाउन जो है वो लागू है पूरे Uttar Pradesh में। सैटरडे संडे वाला जो लॉकडाउन है, कोरोना कर्फ्यू है, कोविड कर्फ्यू, वो अभी भी लागू है और गवर्नमेंट ये भी कह रही है कि ये आगे भी लागू रहेगा।
जी शहबाज, जिस तरह से ये देखा गया कि कहीं ना कहीं जो बाहर राज्यों से आ रहे थे लोग Uttar Pradesh में, उनमें कोविड की जो रिपोर्ट थी उसको अनिवार्य कर दिया गया था, तो इसको लेकर क्या कुछ अपडेट है?
जी प्रिया।
अभी भी इस तरह की चीजें हैं या फिर अब नहीं है? क्योंकि हालात की बात की जाए तो अब काबू में आ गए हैं Uttar Pradesh में।
जी देखिए, जी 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 बिल्कुल, जैसे कि पहले देखिए, पहले जिस तरीके की सख्ती अपनाई जा रही थी, क्योंकि कहीं हर जगह पर कोरोना के जो केसेस थे वो काफी हद तक बढ़ गए थे और हर जगह ये केसेस लगातार आने लगे थे, तो जिसको देखते हुए किसी की हर किसी राज्य ने RT-PCR की जो रिपोर्ट थी वो जो है वो जरूरी कर दी थी। लेकिन जब केसेस ढीले पड़ने लगे और लोगों की जो व्यापारी थे उनकी जो मांग थी कि इन सारी चीजों की अनिवार्यता को खत्म किया जाए, तो जिसको देखते हुए भी हालांकि ये भी जरूरी हो जाता है, अर्थव्यवस्था एक बहुत ही जरूरी चीज है देश के लिए और उसको ध्यान में रखते हुए इन सारी चीजों से, पाबंदियों से जो है वो हटा दी गई सारी पाबंदियां। और उत्तराखंड में भी अभी हाल ही में एक दिन पहले ही RT-PCR की जो अनिवार्यता है वो हटाई गई है। हालांकि उत्तराखंड एक पर्यटन स्थल है, उसका दूसरा वो है और उत्तराखंड को अभी नहीं हटाना चाहिए था, क्योंकि जिस तरीके से पर्यटक पहुंच रहे हैं तो वो कहीं ना कहीं खतरे का निशान पे। और Uttar Pradesh में हालांकि इतना पर्यटक नहीं पहुंचता है, बाकी उत्तराखंड हो गया और हिमाचल प्रदेश हो गया, तो इन सब जगह पे अभी RT-PCR की जो अनिवार्यता है मेरे हिसाब से उसको अभी खत्म नहीं करनी चाहिए थी, क्योंकि अभी कोविड का खतरा टला नहीं है। क्योंकि लगातार विशेषज्ञ भी यही कह रहे हैं कि अभी भी कोविड का जो खतरा है वो टला नहीं है और तीसरी लहर जो है हमारे मुहाने खड़ी है, क्योंकि लगातार जैसे देखने को मिल रहा है कि केरल में आज चौथे पांचवें दिन भी 20,000 से ज्यादा का केस आए हैं और केरल कहीं ना कहीं लगातार हब बना रहा। इसके बावजूद केरल मॉडल की जो है वो तारीफ लगातार देश में नहीं बल्कि पूरे विश्व में हुई, लेकिन इसके बावजूद भी आज केरल में फिर से 20,000 से प्लस केस आ रहे हैं लगातार चौथे पांचवें दिन। तो इसका मतलब कहीं ना कहीं खतरा टला नहीं है। इतना अच्छा राज्य, इतना बड़ा राज्य, इतना अच्छा राज्य होने के बावजूद, इतनी अच्छी मेडिकल फैसिलिटीज होने के बावजूद भी कहीं ना कहीं केसेस जो है वहाँ कम नहीं हो रहे हैं। तो इसका मतलब साफ है कि अभी भी कोविड का खतरा टला नहीं है। और लगातार विशेषज्ञ भी अभी नीति आयोग के जो सदस्य हैं VK Paul, उन्होंने भी ये बात बोली थी कि कोविड का जो कोरोना का जो बिहेवियर है वो किसी भी वक्त चेंज हो सकता है, उसके बिहेवियर पे ना जाए, क्योंकि कोरोना को अभी विशेषज्ञ या यूं कह लें साइंटिस्ट भी अभी समझ नहीं पाए कि ये किस तरीके से बिहेव करता है।
जी
तो कहीं ना कहीं ये अभी खतरा टला नहीं है। लोगों को अभी भी मास्क और 2 गज की दूरी का पालन करना चाहिए। और जिस तरीके से गाइडलाइन जारी करी जा रही है सरकार की तरफ से, जो SOP जारी करा जा रहा है, कहीं ना कहीं उसका पालन करना बहुत ही जरूरी है।
बिल्कुल
जी प्रिया।
जी जी, बहुत बहुत शुक्रिया शहबाज आपका हमारे साथ जुड़ने के लिए। तो इस खबर पर तमाम जानकारी के लिए हमारे साथ हमारे सहयोगी शहबाज खान जुड़े थे, जिन्होंने बताया कि किस तरह से संक्रमण अब काबू में आता जा रहा है। और आपको बता दें कि 55 जिले में कोरोना का एक भी मरीज नहीं मिला है, जबकि 20 जिलों में इकाई में मरीज मिले हैं। आपको बता दें कि 9 जिले कोरोना मुक्त हो चुके हैं। इसमें अलीगढ़, अमरोहा, बस्ती, एटा, हाथरस, कासगंज, कौशाम्बी, महोबा, मुरादाबाद और श्रावस्ती शामिल है। वहीं यूपी में अब सक्रिय केस 712 है और Uttar Pradesh में कोरोना की संभावित तीसरी लहर को देखते हुए मेडिकल कॉलेजों व अस्पतालों में इलाज के पुख्ता इंतजाम भी किए जा चुके हैं। रुक करते हैं अगली खबर की ओर। आज गृहमंत्री Amit Shah यूपी दौरे पर हैं। आपको बता दें कि गृहमंत्री विंध्य कॉरिडोर के भूमि पूजन के लिए आज Mirzapur आ रहे हैं। केंद्रीय गृह मंत्री Amit Shah जिले में 2 घंटे रुकेंगे। जीआईसी ग्राउंड में जनसभा को संबोधित करने के साथ ही रोपवे का लोकार्पण व विंध्य कॉरिडोर का शिलान्यास भी करेंगे। दोपहर 2:40 पर अष्टभुजा हेलीपोर्ट पहुंचेंगे और आपको बता दें कि 4:35 पर Varanasi के लिए रवाना हो जाएंगे। वहीं कार्यक्रम के मुताबिक गृह मंत्री 3:15 बजे विंध्याचल मंदिर पहुंचेंगे। यहां दर्शन पूजन करेंगे और इस दौरान वो 20 मिनट तक विंध्य धाम में रहेंगे। वहीं भूमि पूजन कर सड़क मार्ग से जीआईसी मैदान वो पहुंचेंगे।
वहीं विंध्य कॉरिडोर का शिलान्यास और रोपवे सहित अन्य परियोजनाओं का उद्घाटन करके गृह मंत्री जनसभा को संबोधित करेंगे। वहीं जनसभा के बाद 4:35 पर वो Varanasi के लिए रवाना होंगे और आयुक्त विंध्याचल मंडल योगेश्वर राम मिश्र व जिलाधिकारी प्रवीण कुमार लक्षण गृहमंत्री amit shah व मुख्यमंत्री yogi adityanath के आगमन की तैयारियों को लेकर जीआईसी के जनसभा स्थल पर बैठक कर मातहतों को आवश्यक दिशा निर्देश दिए हैं। तो आपको बता दें कि आज गृह मंत्री amit shah यूपी दौरे पर रहेंगे और गृह मंत्री विंध्य कॉरिडोर के भूमि पूजन के लिए आज Mirzapur आ रहे हैं। वहीं केंद्रीय मंत्री amit shah जिले में 2 घंटे तक रुकेंगे। और इसी खबर पर तमाम जानकारी के लिए हमारे साथ हमारे सहयोगी शहबाज जुड़ चुके हैं। तो शहबाज जी, आपसे जानना चाहेंगे जिस तरह से आज गृह मंत्री amit shah यूपी के दौरे पर हैं, किस तरह की तैयारियां चल रही हैं?
जी बिल्कुल प्रिया, बताना चाहूंगा कि गृह मंत्री amit shah जो है वो Lucknow के और Mirzapur यूपी के दौरे पर हैं और बताया जा रहा है कि yogi adityanath है वो पहले ही सुरक्षा व्यवस्था को लेकर डीएम और सारे अधिकारियों से वो बात कर चुके हैं, क्योंकि कहीं ना कहीं गृह मंत्री का ये जो दौरा है वो अहम माना जा रहा है, क्योंकि जिस तरीके से वो सबसे पहले जो 288 करोड़ की जो योजनाएं हैं, 90 योजनाओं का करीब लोकार्पण और शिलान्यास भी करेंगे। और आपको ये भी बताना चाहूंगा प्रिया कि Mirzapur में उनका 3 साल में ये दूसरा दौरा है और Varanasi के काशी विश्वनाथ कॉरिडोर की तर्ज पर ही ये Mirzapur में विंध्य कॉरिडोर की जो योजना है ये बीते साल ही एक साल पहले ही योगी सरकार ने जो है ये तैयार कर ली थी, जिसका आज गृह मंत्री जो है वो शिलान्यास करने वाले हैं। और अगर बात करी जाए उनके पहुंचने की तो वो करीब 10:30 बजे उनके पहुंचने की संभावना है Lucknow. और जैसा कि माना जा रहा है कि Lucknow पहुंचने के बाद वो हेलीकॉप्टर से Varanasi पहुंचेंगे, फिर वहां से Mirzapur जाएंगे और वहां पर जो है करीब मां विंध्यवासिनी का जो वो पहले दर्शन करेंगे और दर्शन करने के बाद जितनी भी तमाम योजनाएं हैं उनका वहां पर वो शिलान्यास करेंगे। तो कहीं ना कहीं ये बहुत ही अहम दौरा माना जा रहा है और ये क्योंकि चुनाव है सर पे और लगातार जिस तरीके से आला कमान की तरफ से, बीजेपी की तरफ से कहा जा रहा है कि अब कोई ना कोई बड़ा स्तर का नेता जो है वो लगातार पहुंचता रहेगा। अभी गृह मंत्री amit shah के दौरे के तुरंत बाद ही जेपी नड्डा के भी आने की संभावना है। हो सकता है 7 या 8 अगस्त को जेपी नड्डा जो है वो Lucknow का दौरा कर सकते हैं। तो कहीं ना कहीं यूपी चुनाव भी बीजेपी अपने माइंडसेट में लेकर चल रही है कि आने वाले दिनों में जो है यूपी में जो है और भी सरगर्मियां तेज होने वाली हैं। और जिस तरीके का ये जो दौरा है वो कहीं ना कहीं पॉलिटिकल भी माना जा रहा है, क्योंकि जिस तरीके से राजनीति जो है वो अहम हो गई है इस टाइम यूपी की और चुनाव भी सर पर है। तो लगातार जिस तरीके से ये दौरे पे दौरे रखे जा रहे हैं तो उसको बिल्कुल चुनाव से ही जोड़कर देखा जा रहा है।
जी शहबाज, जिस तरह से बताया कि यूपी में विधानसभा चुनाव भी नजदीक आ रहा है और ऐसे में इस तरह का दौरा करना, फिर अगर पीछे देखा जाए तो लगातार बैठक भी हुई है, तो क्या लगता है आपको कहां तक इसे राजनीति से जोड़कर देखा जा रहा है?
जी बिल्कुल प्रिया, बताना चाहूंगा क्योंकि जिस तरीके से बीजेपी द्वारा पिछले कई दिनों में जो बैठकें हुई, यहाँ पर बीएल संतोष, राधा मोहन जो आए और उसके बाद वहां पर आरएसएस के काफी बड़े दिग्गज लोग दत्तात्रेय होसबोले से लेकर और काफी लोग आए और यहाँ पर बैठकों का दौर चला और मंथन का दौर चला। एक ये भी आवाज उठने लगी थी कि हो सकता है कि सीएम बदल जाए या बहुत बड़े बदलाव की संभावना जो है वो जताई जाने लगी थी। हालांकि मीडिया जगत में जो भी कयास लगाए जाते हैं बीजेपी में होता उससे उलट ही है, क्योंकि आज तक कभी भी बीजेपी क्या करने वाली है इसका हमेशा मीडिया ने कयास लगाया और हमेशा उससे उलट ही हुआ। बीजेपी जो है वो अपनी रणनीति को एक अंदर खाने ही सेट करती है और उसके अगेंस्ट ही जो मीडिया स्ट्रेटजी बनाती है कि हो सकता है ये करेगी, लेकिन बीजेपी उसके अगेंस्ट ही हमेशा करती है। तो जिस तरीके से बैठकों का दौर रहा और आने वाले दिनों में जो सरगर्मियां तेज हो सकती हैं, क्योंकि इसको भी चुनाव से कहीं ना कहीं जो है वो जोड़ के ही देखा जा रहा है। जिस तरीके से इतने बड़े नेता का यहाँ आना और उसके बाद जेपी नड्डा का आना और फिर लगातार ये कह देना कि अब बीजेपी का कोई ना कोई लीडर जो है वो Uttar Pradesh में आता रहेगा, तो जिसको देखते हुए ये लग रहा है कि आने वाले दिनों में यूपी में सरगर्मियां और तेज होंगी, क्योंकि जिस तरीके की आज करोड़ों की योजनाओं का जो है वो शिलान्यास amit shah करने वाले हैं। Lucknow पहुंचेंगे, Lucknow पहुंचने के बाद हेलीकॉप्टर से Varanasi जाने का है, फिर Varanasi से वो Mirzapur जाएंगे। और ये सारी चीज जो मंदिर से रिलेटेड है, ये बीते एक साल पहले ही yogi adityanath सरकार ने इसका खाका तैयार कर लिया था और amit shah गृह मंत्री हैं देश के, और तो जिसको देखते हुए सुरक्षा व्यवस्था का जो Mirzapur में इंतजाम किया गया, क्योंकि Mirzapur में ये माना जा रहा है कि वो बहुत ज्यादा टाइम 10:30 बजे Lucknow पहुंचेंगे, उसके बाद यहाँ पे फॉरेंसिक विश्वविद्यालय, फॉरेंसिक विवि का उद्घाटन करेंगे, शिलान्यास करने के बाद वो सीधे यहाँ से Varanasi निकल जाएंगे। तो Mirzapur में रुकने का जो उनका प्लान है वो Mirzapur में रुकने का सारा काफी देर का 4 घंटे के करीब 4 घंटे का जो दौरा है उनका Mirzapur में, इसको देखते हुए वहाँ पे सुरक्षा व्यवस्था के काफी कड़े इंतजाम किए गए हैं।
जी।
और जितने भी भारी वाहन है उनको बाहरी सीमाओं से दूसरी तरफ से अलग व्यवस्था करी गई है, क्योंकि भारी वाहनों की जो एंट्री है वो Mirzapur में पूरी तरीके से बैन कर दी गई है और करीब 4000 सुरक्षाकर्मी जो है वो गृह मंत्री Amit shah की सुरक्षा व्यवस्था में लगाए गए हैं।
जी
और लगातार ये देखा जा रहा है क्योंकि yogi adityanath उनके साथ मौजूद रहेंगे गृह मंत्री Amit shah के साथ, और जिसको देखते हुए एटीएस से लेकर तमाम जितने भी सुरक्षा एजेंसियां हैं उनको तैनात कर दिया गया है।
जी, बहुत बहुत शुक्रिया शहबाज आपका हमारे साथ जुड़ने के लिए।
जी प्रिया।
वहीं संसद के मानसून सत्र में पेगासस जासूसी मामले को लेकर विपक्षी पार्टियां केंद्र सरकार पर जमकर निशाना साध रही हैं। हंगामे के चलते संसद में संभावित 107 घंटे में से सिर्फ 18 घंटे काम हुआ है और इसके चलते करदाताओं का करीब 133 करोड़ रुपए बर्बाद हो गए। ये जानकारी सरकारी सूत्रों से मिली है। आपको बता दें कि पीटीआई की रिपोर्ट के मुताबिक मानसून सत्र 19 जुलाई को शुरू हुआ था या 13 अगस्त तक चलेगा। सूत्रों के मुताबिक इस सत्र में अब तक कई घंटे बर्बाद हुए हैं। वहीं अधिकारियों से मिली जानकारी के मुताबिक राज्यसभा में तय समय में से 21% काम हुआ है, जबकि लोकसभा में सिर्फ 13% ही काम किया गया। वहीं राजधानी दिल्ली और उसके आसपास के क्षेत्रों के लिए भारतीय मौसम विभाग ने आज येलो अलर्ट और सोमवार के लिए ऑरेंज अलर्ट जारी किया है। मौसम विभाग ने बताया है कि दिल्ली में आज हल्की से मध्यम बारिश होने की संभावना है। वहीं दिल्ली में अधिकतम तापमान 34.4 डिग्री सेल्सियस दर्ज किया गया है। दिल्ली में बीते कुछ दिनों से लगातार बारिश हो रही है, जिसके कारण लोगों को गर्मी से राहत तो मिली, लेकिन जगह जगह पानी भर जाने के कारण समस्या भी खड़ी हो गई है। वहीं पिछले कुछ दिनों में हुई भारी बारिश के कारण कल आईआईटी दिल्ली फ्लाईओवर के नीचे सड़क का एक हिस्सा धंस गया, जिससे शनिवार को इलाके में यातायात बुरी तरह से प्रभावित हुआ है। हालांकि इस दौरान किसी जानमाल का नुकसान नहीं हुआ है। वहीं ट्रैफिक पुलिस कर्मियों ने सतर्कता दिखाते हुए ट्रैफिक को तुरंत रोक दिया और गड्ढे की ओर गाड़ियों को जाने से रोक दिया। सड़क धंसने के कारण करीब 10 फीट का गड्ढा बन गया। वहीं सड़क के नीचे नाला होने के कारण उसमें लगातार पानी भरता गया। फिलहाल के लिए इतना ही। देश दुनिया की तमाम बड़ी खबरों को देखने के लिए देखते रहिए prime tv.